हाँ तो मैडम जी मैं यह कह रहा था कि आपकी जान पहचान में कोई ऐसा बंदा-बंदी है जिसे सरकारी या प्राइवेट नौकरी चाहिए हो यहाँ फिर उमर निकल गई हो यहाँ फिर नौकरी ना मिल रही हो हमारे पास लाइए साब हो जाएगा अब शिवानी को ही ले लीजी इसका तो हमने नकली आईडी कार्ट भी बना दिया है ताकि सरकारी नौकरी मिल सके उमर भी चार साल कम करवाई है हमने ताकि बाद में नौकरी मिलने में कोई दिक्कत ना हो दूसरा जनम दे दिया है आपकी बेटी को हमने क्या दिया है दूसरा जनम टैच वूड पैसी ये दूसरे डबे में क्या है मिठाय है भाई साथ अब देखिए न भाई साथ इसने नौकरी अभी जॉइन भी ने की है और अभी से इसे बहुत अच्छा कॉस्टुमर लड़का भी मिल गया अरे वा क्या बात है अब थोड़े दिनों में ये पोलिस पोर जॉइन कर लेगी उसके बाद शादी और लाइफ एक्टम सेट हो जाएगी टैचूड और किसी को भी नौकरी वोकरी चाहिए हो तो हमारे पास लेकिया ये पांच परसेंट आपको भी दे दूँगा कमिशन कि पांच परसेंट लेकिन नहीं चाहिए भाई साब उसकी कोई जरुरत नहीं है आपने शिवानी के लिए इतना सब कुछ किया वह हमारे लिए काफी है धन्यमार भाई साब जी ये जी जी है अजटा अच पता कैया चीता के थाने से कुछ लोग आ सकते पूश्ताष के लिए क तो कुछ नहीं होगी, तो सिर्फ फॉर्मालिटी, फिर भी हम लोगों को अलर्ट रहना पड़ेगा, हम सिर्फ वही बोलेंगे जो हम लोगों ने तै किया है, तक ही मामला जल्द से जल्द अब जाए, पिटा, तो जिन्ता क्यों करती है, मैं हो ना, सब संभाल लूगी, मैं हो चलो यार, तच मुद, अरे आप लोग, जी वो केस के बारे में थोड़ा कूछ स्थाच करना था इसलिए, हाँ, हाँ, क्यों नहीं, आईए, अंदर आईए, बैठी प्लीज, मम्मी, मम्मी, प्ली, यह मम्मी, है, सरोज, नमस्ते जीर, बैठे ना, बहुत अच्छा लगा जानके, कि आपकी बेटी निदी पुलिस फोर्स जॉइन करना चाहती, भूद बढ़िया बात है, ने, निदी निदीए, यह शिवानी है, हाँ, शिवानी, शिवानी है, शिवानी, शिवानी, का? का, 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 हम खड़े हैं, हमको भी बैठना तोड़ा किस्की है हां, तो वह जाके बैठीए न, Pushpa जी? नहीं, आप सा.. हां, तो केस तो आपको पता ही है का है, कि एक वैपारी है उसका कहना है कि आप उसका ये कहना है कि उसकी जुल्री शॉप थी वो.. पुषपा जी, आप पहले बैठ जाएगे, फिर हम बात करेंगे हां, बैठर, बैठर हां, तो हम ये कह रहे थे कि एक वैपारी है, उसका कहना है कि ये शिवानी नहीं निधी है और दो साल पहले ये उनकी जुल्री शॉप में गई थी और महांसे जुल्री चुडा के भागी थी हां, मुझे शिवानी ने बताया था कि लेकिन ये शिवानी है, निधी नहीं है तचूट नहीं, हमको समझ में नहीं आ रहा है माताजी, आप जूट कहे बोल रही है नहीं मतब सच क्यों नहीं मान ले थी, क्या है ना कि अगर कल को ये थाबित हो गया कि ये जूट बोल रही है फिर जो इसका सपना है पुलिस फोर्स जॉइन करने का वो नहीं हो पाएगा कभी अरे ये ये आप नहीं आप हमारी पहले बात सुन लीजिए क्या होता है ना किसी पे कोई भी केस होता है तो वो कैंडिटेट पुलिस फोर्स में आज इवन अयोगे करार किया जाता है वो फिर कभी पुलिस फोर्स कभी जॉइन नहीं कर सकता है और क्या हमने आगे पीछे पता भी किया आपके आज पर उससे पूछा भी वो भी यही कह रहे हैं कि यही निदी है और हमारे पास गवा भी है गवाई देने के लिए कि यह निदी है और तो अब आप ये बात खुद कबूल करेंगी या फिर हम इसे गिरफतार करके लेके जाएं और फिर कोर्ट में साबित करें कि असल में ये कौन है आप ऐसा मत कीजिए मैं आपको सब को सच सच बता देती हूँ ये शिवानी ही है निधी शिवानी के बहन थी उसकी हम शकल एक सिट थी मतलब मतलब अब वो इस दुन्या में नहीं है निधी और शिवानी हम शकल बहने थी और फिछले साल उसे एक ऐसे लड़के से प्यार हुआ जिसके बारे में हम अच्छी तरह से जानते थे कि वो लड़का खलत है और उसे धोखा दे रहा है हमने निधी को समझाने की बहुत कोशिश की ये शादी रोकने की भी बहुत कोशिश की लेकिन नहीं निधी नहीं मानी बात में जब उसे पता चला कि वो लड़का सच में खलत है और उसे धोखा दे रहा है तो ये बात अमारी निधी बर्दास नहीं कर पाई उसने आत्मात्या कर ली ये ये उसका वीडियो देख लीजे ये देख लीजे अचला है मामा मैं नदी में कूद कर अपनी जान दे रही हूँ मुझे माफ कर दो मैं आपकी अच्छी बेटी नहीं बन पाई पर मैं हमेशा हमेशा के लिए आपसे दूर जा रही हूँ बाई आफियो एक बात हमको समझ में नहीं आ रही है माताजी कि भार जितने लोगों से हमने पूछा है सब निदी को जानते हैं लेकिन शिवानी को कोई नहीं जानता है ये क्या चक्कर है हमारी निदी बहुत सोशल थी ना सब के टच में रहती थी और शिवानी थोड़ी रिजर्व है किसे से बात नहीं करती है इसलिए लोगों को पता ही नहीं है कि हमारी दो बेटी आ थी वो तो यही समझते है कि निदी हमारी इकलोटी बेटी थी ठीक है पुषपा जी, संतोष निदी से रिलेटेट जितने भी डॉक्यूमेंट्स आइडी है सब लेकर आईए हम भार इंतजार कर रहे है जी माडम ठीक है, चलते है आपके पास जितने भी कागजात है आप हमें दे दीजी माडम जी अज़ अज़ मुझे आपसे कुछ बात करें थी कमरे में जाके कर सकते हैं हाँ चलिए, आईए ना पुषपा जी, मैं आते हूँ, आप यही पर रहे हैं आईए ना अटी जी, आईए आईए आपके बोली ना मैं कह रही थी, कि आपकी बेटी की शादी आप यह लड़के से कराने हैं, चिता चतरवेदी से तच्वूड तच्वूड हर्किज मत कराईएगा लड़की की जिंदगी बरबाद हो जाएगी है, सब क्यों कह रही हो? लीचड है, एक नंबर का घटिया तो बहुत ही सोफिस्टिकेटिड वर्ड है क्यारेक्टर के सामने, बहुत ही थड़कला साथ मुई है ऐसे क्या खराबी है इसमें? खराबियों का ब्रैंड अमबाज़टर है ये चितना पैसा कमाता है, सब पीने में उड़ा देता है ए बगवान, इसा लड़का है, शराब पीता है आपको पता है अँटी जी, कामचोर है एक नंबर का हाँ, और तो और आपको पता है क्या कहता है कहता है कि अगर कमाने वाली बीवी आ जाए ना तो अपनी नौकरी छोड़ देगा, कमाने वाली बीवी के पैसों पर आश करेगा नहीं चाचुर अच्छा, तो ये है कमरा, बहुत बढ़िया, किसका है, जी मेरा है, हाँ शिवानी मैं चल रही हूँ, ठीक है, थांक यू, बाई शिवानी हम भी चलते हैं, हाँ मम्मी, क्या हुआ, लड़के में तो बहुत खराभी निकली, तो तो बाल-बाल बस गई, बेटी करिश्मा सिंग, हमने अपको पता लगाने के लिए कि लिए कि वो कौन है जो जबर्दस्ती डीएसपी सर को यहाँ थाने से मिस्ट कॉल दे रहा है, कुछ पता चला? नहीं मैडम सर, अभी तक पता नहीं चला, लेकिन जल्दी पता लगाएंगे कौन टोपा इंसान है, जो तक थाल्टू टाइम है कि मिस्ट कॉल मारने का फिलाल हमको लगता मैडम सर, शिवानी का केस जो है वो रद कर देना चाहिए, क्योंकि केस है दो हमशकल बहनों का, अमित को लगता है कि जो शिवानी है वो निधी है, जबकि निधी मर चुकी है, तो केस काफी क्लियर है, कुछ खीचने का मतलब नहीं है केस को ता जुर्बा कहता है हमारा, जूट का लिबास कितना ही शांदार क्यों न हो, सच के आइने के सामने आके उसकी असलियत खोल ही जाती है हमें नहीं लगता कि ये केस खत्म हो है, हमें लगता है कि ये केस अब ठीक से शुरू होगा, ये तस्वीर वो नहीं है जो हमें दिखाई दे रही है, कुछ तो टुकडे बाकी है तम कुछ समझे नहीं माडम से, आईए इन डॉकिमेंट्स की मुताबिक, शिवानी निधी से चार साल छोटी है का? एक्जाक्ली, ऐसी कौन से हमशेकल बहने होती है, जिनके बीच चार साल का एज डिफरेंस हो? कुछ तो है इस केस के बारे में जो हमें अब तक पता नहीं चला है हमने इस तरफ ठ्यानी नहीं दिया, हमने सोचा ही नहीं इस तरफ से सौरी माडम से, अब बताईए अब आपके दिमार्ग में का है, अब क्या सोच रही है वही, जो हम हमेशा करते हैं, सच का पता लगाना और उसे दुनिया के सामने लाना हम पता लगाएंगी कि इस समंदर में कितने राज छुपे हैं हाँ जी, तो कृपया करके सब ध्यान से हमारा बात सुनें याँखे कोई टोपा इंसान है, जिसके पास इतना फालतू टाइम है कि वो DSP सर को बार बार लगातार यहां से मिस्टपाल मार रहा है हम जानना चाते कि कौन वो टोपा इंसान है, जो हमारे ठाने का प्रॉपर्टी का मिस्यूज करकर अपना टाइम पास कर रहा है, कौन है वो टोपा इंसान शरी मैं? अब अब मेरी तरफ क्या दिख रही है? मैं इतना बुद्ध नहीं हूँ किसी दाम इस पी सर से पंगा लूँ और मेरा बिल्लू निवास मुझे बहुत ही प्यारा है इधर इधर इन दोनों में से होगा, इनके पास बहुत भाल तूटाइम है बिल्ले खोश पांगी नहीं, जो कोई भी है, हमारे सामने अपने आप आप आजाए क्या है कि हम अगर खोश के निकालेंगे न तो उसके लिए बहुत बड़ा दिखकत हो जाएगा बतारे आपस में सुटा लेते हैं मामले को, अपने आप हमारे सामने आजाएए हम नहीं बताएंगे मैडम सर को का पुषपाजी हाँ का? क्या? यह एक जगह खड़ी रह सकती है ना बड़साती मेंडक की तरह काहरेंग रही है, यह खड़ी रही हैं यहां खड़ी रही है ना आप कैसे आ गए यहां जयहिन आदम सरू जयहिन जयहिन हम NEXT University यह शिवानी है जो निधी बनने का नाटक कर रही है। वो असलियत में निधी ही है। और खामका हमारी आखों में धूल जोकने की कोशिश कर रही है। उस ऐसा लगता है कि यह हम शक्ल वाली फिल्मों जैसे ज्रामे करके वो हमें बरगला लेगी। लेकिन हमें सच तक पहुचना होगा। और यह काम करिशमा सिंग आप करेंगी और आपके साथ साथ चीता आपकी मदद करेगा। वो इसलिए क्यों.. एक मिनिट चीता चुतरवेदी है कहां। मैडम सर आगा मैडम सर आगया। आगया। नहीं मैडम सर, गल तक हम ठीको गया ते.. aaahhh.. कल तक ठीको गया ते.. मैडम सर, नहाते सब हम भूले कि अमरा हात उटा वाईत। यह ती आपका साहरे लेकर उठे थे फिर सइसा होग गया पर हम आगा। मैडम सर, हमर करिशमा क्या कुछ हम कह रहे थे कि तुम इसले मदद करोगे क्यूंकि शिवानी के घरवालों को तुम पसंध हो, उसे तुम पसंद हो, तुमक्त तुम्हारी साधी की बात है दो फ़िर ठी मादम सर, बात चल रही ठी क्या? हाँ क्यों? पता है कोई फोन करके सिवानी के माई को हमारे बारे में इतना खराब बोला है न क्या बता है इतना जीदा खराब तो इस घर वाले अपने रिश्त दार में हमारा फोटो दिखा कर सबको डारा रहे और इस हादसे के बाद से साधी तो दूर का बात है, मैंडम सरुलूग तो हमारा सकल भी देखना नहीं चाहता है, का बता है? अच्छा? क्या कहा किसी ने? कहा है कि हम, यानि की चीता चतुरवेदी हम कमीना हैं, लालची है, लीचर है, गधा है, फालतू है, थर्ड क्लास है, वाहियाग है, चीप है, हमारे पद्थू है, करेक्ट ये, महारे में.. अच्छ, एक बात बताओ, तुम शिवानी के केस के लिए इसब कर रहे हो, ये बात तो सिर्फ हम थाने के लोगों को पता थी, तो पर ये काम करेगा कौन? एनिवेज, हम इस बात का तो पता लगा ही लेंगे, करिश्मा सिंग अपकी बहन कब तक आ रही है, बहन? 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 हाँ, बहन. बस एक आठ घंटे में मैडम सर आजाएगी, कोवरी आईगी? करिश्मा सिंग, कि सब को पता चल जाएगी, कि वो आपकी बहन है, जी. इनकी तो कोई बहन ही नहीं थी, ये बहन का पेडागी? अभी एक दो घंटे में जब आएगी, तो आप सब को पता चली जाएगी. इनकी बहन बिलकुल इनकी तरह है, हूब हूँ, हम शकल. और अब हमा काहे रेंग रहे हो, जब नहीं चला जा रहा है, तो खड़े रहो एक जगा ना. मैडम, हम सकल बहन के बारे में पूछने के लिए चले आएगा है. हम शकल बहन जो है. ये सब क्या हो रहा है, माडम? हाँ, आपकी बहन? ये कब पैदा हुई? मतलब हमें तु पता नहीं लेला को भी पता नहीं होगा ना? अमा सुनिये हमारा बात. मैडम, सर के देमाग में कुछ आइड़ा है, सब आगे आइए सुनिह हमारा बात. हाम मैडम, बुलिये. हाँ. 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 समझ गए सब किसा? समझ गए सब? समझ गए सब? सुनिए फालतू में ना कोई फैलना नहीं चाहिए और आप पुषपा जी आपका जो आसाधारन अभीने प्रतिवान जो कभी-कभी फ्लो फ्लो में फूट के ओवर एक्टिंग बन जाता है उस पे थोड़ा काबू रखिएग कहां लेके जा रही हो आओ तो सही हो दख्शल करने इस बोले नो हो गया हो गया देखो संदू मैम इसकौल बाला राज रहना चाहिए रहेगा अकर शिवानी के मा को भढ़काने वाला राज राज राहा तो रहेगा किसी को पता है testimon Hill कि चले legg कि सिवानी की मां को तुमने दूसर दूसर अगी अगी बदनाम चलो हम दोनों को बढ़ी आसी चाय पिलाओ बढ़ी आसी चाय बढ़ी पुषपाजी आपको देरा मैं बदनाम स्पेशाल है संतु तुम कह रहे थी मिस्सकॉल देने वाना जो आइडिया है पुषपाजी कौनसा मिस्सकॉल टीरे टीरे पपपी लगी के हमारे थी पुषपाजी नहीं तो फिर थोड़ा पीछे अपिडिया थी मिस्सकोल देने वाला जो हमारा आइडिया है वो बहुत ही पुराना है बखवाज है तो काम नहीं करेगा हां, तो फिर तुम्हारे पास भी कोई आइडिया है ना, जो उन दोनों को करीब लाए कुछ पाजी, चाई में अधरेट डालो, मा काशम बहुत मजाएगा ठीक, ठीक, डालो, डालो, डालो हां, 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 तु बताओ ना अरे, अरे में अरे, आग खाओ अरे भाई अट, आख! अरे भई, हाँ, हाँ, आख, हाँ, अबस्तों आपके लोग के अपर इस दिखाई नहीं दे रहा है इतना बडा गाड़ी आरहा है यहां से अरे क्या किया दिखते ने क्या मेरा ठेला तोड़ दिया किसको बोल रहा करिश्मा मेडम है वो बहुत मारती है बदनाम से पुछ अम अब बॉक हो क्या तुम दिखाई नहीं दे रहा इतना बड़ा गाड़ी चल कर आ रहा है हाँ ठुग गयाना अभी जानते हम कौन है हम करिश्मा सिंग की भेन रवीना है हाँ आपकी पहू है पुछ पछी शकल और भौकाल मेना एक दम सेंग नाम सेंग तु सेंग पासंग है हम ने जिखाया भी ने हमारे disting का कनेक्शन टूट अना तो सामने वाले की लाइफ का कनेक्शन टूट जाता है का समझेए पुरा लखना ऊ जानता है कि हम और करिश्मा दीदी एक ही कुंड़ी में पैदा हुए इसले हमारी राशी वह भी एकदम same to same है. कौन सी राशी? सिंह राशी, का समझे नच राशी हाँ? ये पिलोटे? करिस्मा मैडम जितना बढ़ी एक्टिंग कर रही है, बिल्कुल नहीं पकड़ाएंगे की करिस्मा मैडम ही रवीना है. रवीना...? अरे जवीना आई है, देखो तो चांग कर टुकड़ा, जिकर कर टुकड़ा अब कुश्पाजी की वो रेटिंग के वोजे से पकड़ में आएंगे कितनी सुदर लग रही है, बहुत बहुत अच्छा लगा तुमसे मिलके, पहचाना पहचाना क्या पुश्पाज इसमें पहचानना है क्या खुद तो बोले ही करिश्मर सिंगी बेहन रभी ना है वो मतलब यह की चहरा, चहरा तो देखो किसी का एकदब करिश्मा मेरम किते रहे ना दिट्टो, सेम टू सेम, होगा ही ना करिश्मा जी की बेहन जो है, चार साल छोटी, पहुरानी, करिश्मा जी देखो तो कौन है क्या हो रहे यह सब यह सब क्या है चोड़ा, मैरम से देखी तो कौन है, करिश्मा जी की छोटी बेहन, रभीना हाँ हाँ पुश्पा जी हम समझ गए ये सब इन्हों ने किया है हाँ अमर हाँ ठीक है तो फिर आप किसी की भी बहन हो आप फिलहाल एक गुनेगार है इन्होंने इस आदमी का ठेला तोड़ दिया नजाने कितने का नुकसान कर दिया इसलिए इसकी साजा मिलेगी संतो शर्मा गिरफतार करो इसे